नमस्ते दोस्तों, आज हम एकदम देसी तरीके से करेला बनाएँगे। ये बिना कड़वे लगे करेले बहुत टेस्टी बनते हैं और बनाने में बहुत ही आसान है, बिना मिर्चा के बनाएँगे ये करेले। उसके लिए सबसे पहले आधा के जी करेला ले लिया है। अब इस तरह से ऊपर का भाग छील देना है, जिससे कड़वा कम लगता है करेला। अब बीच से चीरा लगा देना है। चीरा लगा के इसके बीज को निकाल देना है। चाकू से इस तरह से बीज को निकाल देना है या फिर नाखून से निकाल देना। नाखून से लग भी सकता है नाखून में, इसलिए चाकू से निकाल देना है। हल्का सा चाकू से चीरा लगा के निकल जाता है आसानी से। देखिए इस तरह से निकाल लेना है। ऐसे ही सारे करेले में चीरा लगा के बीज निकाल देना है। अब मसाला तैयार कर लेते हैं। मसाले में धनिया ले लिया है, आधी कटोरी धनिया है, एक छोटी चम्मच जीरा, एक छोटी चम्मच सौंफ ले लेना है, एक छोटी चम्मच कलौंजी ले लेना है। अब सारी चीज़ें अच्छे से भून लेना है। हमारे यहाँ इसी तरह से करेला बनता है, इसमें मिर्चा नहीं पड़ता है। इस तरह से बनाएंगे तो बहुत टेस्टी करेला बनता है। मसाले भून चुके हैं, अब इनको निकाल लेना है एक प्लेट में, हल्का सा ठंडा कर लेना है। अब इसको पीस लेना है सिलबट्टे पे या फिर मिक्सर जार में भी पीस सकते हैं। अब नमक ले लेना है। नमक डाल के बहुत जल्दी धनिया फूट जाती है और मसाला बहुत जल्दी पिस जाता है, इसलिए नमक साथ में ही डाल देना है। हमारे यहाँ करेले में मिर्चा बिल्कुल नहीं पड़ता है, मिर्चा से टेस्ट बेकार हो जाता है करेले का, इसलिए हम लोग मिर्चा नहीं डालते हैं। एक बार इस तरह से बना के देखिए, करेला बहुत टेस्टी बनता है और कड़वा भी नहीं लगता करेला। देखिए हमने सारा मसाला पीस लिया है। अब दो अमिया ले लिया है, छील के इस तरह से डाल देना है और लहसुन डाल देना है और इसको भी पीस लेना है। अमिया डालने से एकदम खट्टा लगता है करेला और खाने में बहुत टेस्टी लगता है और कड़वा बिल्कुल नहीं लगता अमिया डालने से। इससे खटाई मिल जाती है करेले को, जो बहुत टेस्टी बनता है। करेले का मसाला तैयार हो चुका है, एक प्लेट में रख लेना है। सिलबट्टे से मसाले को निकाल लेना है जो थोड़ा सा लगा है। देखिए मसाला तैयार हो चुका है। इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डाल देना है, जिससे मसाला अच्छे से बंध जाएगा, जिससे करेले में भरते बनेगा और बिखरेगा नहीं मसाला। देखिए मसाला अच्छे से मिक्स हो चुका है तेल में। अब करेले को भर लेना है। इस तरह से करेले को भर लेना है। देखिए इतना ही भरना है, इतना ही परफेक्ट मसाला है, बहुत ज़्यादा नहीं भरना है। ऐसे ही सारे करेला भर के तैयार कर लेना है।
सारे करेला भर के तैयार कर लिया है। अब इनको पका लेना है। एक कढ़ाई में सरसों का तेल ले लेना है। सरसों के तेल में करेले बहुत अच्छे बनते हैं। और थोड़ा सा जीरा डाल देना, थोड़ी सी हल्दी पाउडर। अब करेले रख देना है। हम लोगों के करेले में तेल थोड़ा ज़्यादा ही पड़ता है, क्योंकि ज़्यादा दिन करेला चलता है, ख़राब नहीं होता है, तेल में ही पकाना रहता है, इसलिए तेल थोड़ा ज़्यादा ही डालते हैं। जब ये पक जाते हैं तो तेल पूरा सोख लेता है करेला, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। देखिए तेल थोड़ा सा कम हो गया है। पलट देना है, फिर ढक देना है, धीमी आंच पे ही पकाना है। देखिए करेले लगभग पक चुके हैं। बस इनको थोड़ा सा खर करना है। अब क्रिस्पी कर लेना है चलाते हुए इस तरह से। अब ढकना नहीं है इनको, ऐसे ही खोल के पका लेना है। ये करेले आप लोग पंद्रह से बीस दिन भी रखेंगे तो ख़राब नहीं होते हैं। बस खाना हो तो हल्का सा गर्म कर लेना है या फिर ठंडे भी खा सकते हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इन करेलों में एक बूंद भी पानी नहीं पड़ा, इसलिए ख़राब नहीं होते हैं करेले, इसीलिए इसमें तेल ज़्यादा पड़ता है। देखिए कितने अच्छे करेले बनके तैयार हो चुके हैं। इनको उतार लेना है। इनको दाल चावल के साथ या फिर रोटी पराठा के साथ सर्व कर सकते हैं। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली मेम्बर दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई।